India से Canada के लिए डायरेक्ट फ्लाइट्स इस वक्त बंद हैं, पर फिर भी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स अलग अलग कंट्रीज की यानी थर्ड कंट्रीज के थ्रू इनडायरेक्ट रूट से आ रहे हैं। अब प्रॉब्लम ये आ रही है यार कि पहले भी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को कंट्री से डिपोर्ट किया गया है, ये बात सच है, पर हाल ही में जो इन्फॉर्मेशन आई है कि मालदीव से भी अराउंड 15 स्टूडेंट्स को वापस भेज दिया गया यानी डिपोर्ट कर दिया गया। तो क्यों आ रही है ये प्रॉब्लम और कैसे इस प्रॉब्लम को अवॉइड कर सकते हैं, उसके लिए देखें हमारे साथ आज की ये video. Check, check, Johny Hans. Check check, मैं हूं Johny Hans और लेके हाजिर हूं आज की ये वीडियो। और इस यूट्यूब चैनल पे अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो कंसिडर कीजिए इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ में हिट कीजिए बेल बटन ताकि आप कोई भी अपडेट हमारा ना मिस ना करें। चलिए बात करते हैं कि प्रॉब्लम क्या आ रही है इस वक्त। क्या प्रॉब्लम ये आ रही है और बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये आई है कि जब वो इनडायरेक्ट रूट से आते हैं किसी भी कंट्री के थ्रू तो बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम तो आई है, पर यार ये तो कुछ ज़्यादा ही होगा कि स्टूडेंट्स को वापस भेज दिया गया या डिपोर्ट कर दिया गया वहां से, ये कह के कि यार आपके पास पूरी डॉक्यूमेंटेशन नहीं है। पहले कुछ और कहती हैं एयरलाइंस, पर जब लोग ऑन बोर्ड हो जाते हैं किसी नए पोर्ट पे जाके एक नया हंगामा करना शुरू कर देते हैं और ये ड्रामा इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के साथ ऑनगोइंग हो रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट ये बात है कि I think सबको रिक्वेस्ट करनी चाहिए अब Canada को ऑन ऑफिशियल ट्विटर हैंडल्स की यार एक्चुअली डायरेक्ट फ्लाइट्स को शुरू कर देना चाहिए। अब सबसे उलझन वाली बात ये हो गई है कि इस वक्त Canada में जो पार्लियामेंट है वो भी डिसॉल्व हो चुका है, because जो इलेक्शंस हैं Canada में वो ट्वेंटियथ ऑफ सितंबर को होने वाली हैं, पर इसके दौरान इस सारे पीरियड में इंडिया से डायरेक्ट फ्लाइट्स बंद है। मतलब प्रॉब्लम्स बढ़ती जा रही हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए और this is not a super great thing. अब देखा जाए तो मालदीव्स के में भी यही इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के साथ हुआ। हाल ही में आई इंफॉर्मेशन के दौरान कतर एयरवेज से जो स्टूडेंट्स इस वक्त मालदीव्स में भी लैंड किए तो मालदीव्स की जो you know immigration है उन्होंने भी यही सेम क्वेश्चन किया एयरलाइन से के साथ मिलके अल्टीमेटली कि यार they need to have their college letters और कुछ लोगों के पास नहीं होते लेटर ऑफ एनरोलमेंट, या फिर उन्होंने Canada की जो गाइडलाइंस हैं उनके अकॉर्डिंगली अराइव can app जो है वो डाउनलोड करके उसमें इंफॉर्मेशन नहीं फीड की हुई है, तो उसको भी क्वेश्चन किया जा रहा है। आइडली देखा जाए तो अगर कोई ट्रैवल पैकेज कोई एयरलाइन ऑफर करती है किसी थर्ड कंट्री के through towards Canada, then ideally they should not create such kind of stupidity with international students. पता नहीं ऐसा क्यों कर रहे हैं जब आपने ऑलरेडी उनको बता दिया है, एक प्रॉमिस हो गया है कि यार जिस कंट्री के थ्रू आप आ रहे हो वहां पे आपको you know quarantine नहीं करने की जरूरत अगर आप डबल वैक्सीनेटेड हो और वो वैक्सीनेशन WHO द्वारा अप्रूव्ड है। थर्ड थिंग, अगर आपका जो you know PCR test है वो नेगेटिव है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, पर फिर भी पोर्ट पे आपको रोका जा रहा है, तो इसीलिए it is extremely important कि आपको ये प्रॉब्लम ना हो, किसी भी आपके you know जानकार को डिपोर्ट ना किया जाए, क्योंकि सारे के सारे पैसे खराब हो जाते हैं, आपकी जो फ्लाइट के हैं। सो इसीलिए इट्स इंपॉर्टेंट कि आप कुछ चीज़ों का खास ख्याल रखिए। अब जो बंदा इस वक्त पोर्ट पे है, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन हाल ही में हमें पता चली है कि अभी भी they are still on the port and they have been asked to leave, but problem यही है कि यार ऐसी सिचुएशन पहली बात तो होनी ही नहीं चाहिए। अगर आप किसी भी थर्ड कंट्री के थ्रू Canada आ रहे हैं तो एक बार उस कंट्री के पोर्ट पे कॉल करके ज़रूर चेक कर लीजिए कि उनके ट्रांजिट के रूल्स क्या हैं। क्या आपको क्वारंटीन करने को लिए तो नहीं बोलेंगे, या फिर अगर कोई दूसरी कंट्री जा रहा है तो उसके लिए क्या प्रोसीजर है। एयरलाइन से ये चीज़ कंफर्म करके, एयरपोर्ट से कंफर्म करके फिर ही अपनी जर्नी को स्टार्ट करें। जल्दी प्लीज मत करो। I know बहुत सारे इंडिया में जो ट्रैवल एजेंसीज हैं वो कंप्लीट पैकेज ऑफर कर रही हैं कि यार यहाँ से जाके वहां पे रुकने का ये वो this that वो सब कुछ ऑफर करती हैं, पर उस चीज़ को अच्छी तरह कंफर्म कर लीजिए, नहीं तो आपके साथ भी वही हो सकता है जो अभी इन स्टूडेंट्स के साथ हो रहा है इस वक्त मालदीव्स में। उससे पहले दुबई में सेम प्रॉब्लम आई है। तो अगर आप थर्ड कंट्री के through as an international student आ रहे हैं तो अपने पूरी की पूरी डॉक्यूमेंटेशन की एक पूरी फाइल बना के लेके आइए, ताकि अगर कोई भी आपके आपसे किसी भी चीज़ का प्रूफ मांगता है तो आपके पास होना चाहिए। आइडली दूसरी कंट्री की इमिग्रेशन को ये सारी चीज़ें मांगनी नहीं चाहिए, बट अगर वो मांग रहे हैं then you have to give that information. जैसे कि आप इन Canada की इमिग्रेशन को, यानी Canada की बॉर्डर एजेंसी जो है पोर्ट पे, वो आपसे मांग सकती हैं आपका लेटर ऑफ एनरोलमेंट अगर आप ऑलरेडी स्टडी कर रहे हो, आपका लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस अगर क्यूबेक या मॉन्ट्रियल में आ रहे हैं तो आपके पास CAQ की कॉपी आपकी होनी चाहिए, आपके पास आपका ट्रैवल इंश्योरेंस होना चाहिए या फिर इंटरनेशनल स्टूडेंट इंश्योरेंस आपके पास होना चाहिए। उसके साथ साथ आपके पास फाइनेंशियल के प्रूफ होने चाहिए, आपके पास दोनों डोसेज की अगर आपकी आप फुली वैक्सीनेटेड है उसका प्रूफ होना चाहिए और प्रिंट आउट निकाल के ले लो यार, बेस्ट चीज़ वही रहेगी, क्योंकि कई बार बंदा घबराया होता है और आपको डिजिटल इंफॉर्मेशन एक्सेसिबल नहीं भी होती। उसके साथ साथ आपके पास अगर आपका पीसीआर का प्रूफ है, यानी आपका कोविड का टेस्ट हुआ है, तो उसके भी नेगेटिव होने के प्रूफ अपने पास रखिए, so that no one can challenge you. अगर आप Canada आ रहे हैं एज एन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स किसी भी कंट्री के पोर्ट के थ्रू, इस वक्त सर्बिया के थ्रू लोग आ रहे हैं, इस वक्त दोहा के थ्रू लोग आ रहे हैं कतर एयरवेज के लेके, उसके साथ साथ मेक्सिको के थ्रू आ रहे हैं, सो काफ़ी सारे रूट्स हैं, मालदीव्स के थ्रू आ रहे हैं। There are so many routes through which students are travelling to Canada. I think Canada should open flights right now because specially you know वो ज़्यादा लोगों के लिए नहीं, कुछ कैटेगरीज के थ्रू ओपन कर सकते हैं, पर हाल फिलहाल ऐसा कोई क्लियर कट अंदेशा नहीं है, कोई न्यूज़ नहीं है कि यार कब तक खोलेंगे। 21 सितंबर तक वेट करने को बोला है। जैसे ही कोई अपडेट आएगा हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। तब तक अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं प्लीज जो हमने लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स बोली है उसको साथ में जरूर लेके आइए। तो ये लिस्ट आपको Canada डॉट सी ए पे मिल जाएगी।
आप you know travel करने से पहले कंफर्म कर लीजिए अपने एजेंसी के through, just to make sure कि आपको दिक्कत ना हो। उसके साथ साथ हम इस यूट्यूब चैनल पे और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स से रिलेटेड वीडियोस करते रहते हैं। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेक श्योर इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे आप चेक कर लीजिए। और अगर आप Canada में स्टडी करना चाहते हैं यूनिवर्सिटी College में, तो आप उसके लिए भी हमें अप्रोच कर सकते हैं। हमारी टीम आपको प्रोवाइड करेगी एडमिशन सर्विसेज, हमारे आईसीसीआरसी सर्टिफाइड कंसल्टेंट आपकी हेल्प करेंगे वीज़ा के लिए। जब आप लैंड कर जाते हो तो आपको पोस्ट लैंडिंग सर्विसेज जैसे एयरपोर्ट से पिकअप, मेकिंग श्योर कि आपको जीरो डॉलर पे फ़ोन इशू करवाया जाए, अकोमोडेशन अरेंज करवा के देनी, उसके साथ साथ you know making sure कि आपका फर्स्ट डे ऑफ College के लिए आपको you know pickup मिले, सो टू मेक श्योर कि आपके लिए इंटीग्रेट करना कंट्री में ईजी हो जाए। इसी के साथ अगर आप चाहते हैं हमारी सर्विसेज लेना तो ईमेल कर सकते हैं apply at check check services dot com, या फिर फॉर्म में लिंक दे रखा है एडमिशन के लिए, आप उसको फिल कर दीजिए। So if you want to watch more content in English then we have an English YouTube channel that is the Canada Vibe, and all the information is given in the description of this video. इसी के साथ मैं Johny Hans फिलहाल लेना इजाजत। हंसते मुस्कुराते रहो जी, रब राखा।